नमस्कार दोस्तों, Testbook SuperCoaching के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे मैं विजय विक्रम सिंह आप सभी प्यारे मित्रों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे साथियों, <coughs> बड़ी ही खुशी की बात है, बड़ी ही प्रसन्नता की बात है, DSSSB जिसकी वैकेंसी का हम लोगों को TGT की वैकेंसी का बहुत दिनों से इंतजार था, वो वैकेंसी आ चुकी है, विज्ञापन आ चुका है। हिंदी में कुल एक सौ बानवे पद हैं, तो अच्छे खासे पद भी हैं बेटा। और आप सभी भाई बहनों के पिछले काफ़ी क्लासेस में कमेंट्स आ रहे थे कि सर Eligibility क्या है, परीक्षा पैटर्न क्या है और किस तरह से जो है <coughs> होता है। तो <coughs> इन सारी बातों को लेकर के आज हम आपके बीच उपस्थित हैं और एक एक बात अच्छे से लिख करके, अच्छे से लिख करके बेटे एक एक बात हम आपको जो है आ, समझाएंगे। तो आइए हम चलते हैं और आ, देखते हैं। देखिए, अगर हम DSSSB की बात करें बेटा, तो सबसे पहले जो हमारे मन में एक बात उठती है कि भाई कुछ बच्चे हैं जो ग्रामीण अंचल के हैं, जिन्होंने केवल ये सुन रखा है कि हाँ भाई हमने सुना है कि DSSSB की वैकेंसी आ गई, पर हमें ये नहीं पता है कि भाई कितने पद हैं, पुरुष के कितने हैं, महिला के कितने हैं, कितने पद हैं कुल। तो सबसे पहले तो उन बच्चों के लिए मैं बता दूं बेटे, तो सबसे पहले हम देखेंगे रिक्तियों की संख्या। हम क्या देखेंगे बेटी? रिक्तियों की संख्या, मतलब number of vacancies, number of vacancies कितनी है। तो इसमें आप जान जाओ बेटा कि अगर हम इसको हम तीन कैटेगरी में बांट सकते हैं। अगर हम पुरुष वर्ग की बात करें तो पुरुष वर्ग के लिए कुल पचहत्तर पद हैं, पचहत्तर पद हैं। महिला वर्ग में जो है, महिला वर्ग की अगर हम बात करें तो महिला वर्ग में पदों की संख्या पुरुष वर्ग से ज्यादा है बेटा, और महिला वर्ग में हमारे कुल एक सौ दस पद हैं, ठीक है। और इसके अलावा इसमें एक होता है एनडीएमसी, एनडीएमसी, इसमें कुल सात पद हैं। अब आप कहेंगे कि सर एनडीएमसी क्या है, क्या ये कोई अलग तरह की वैकेंसी है? तो हाँ बेटा बिल्कुल है, तो ये DSSSB द्वारा ही, लेकिन इसमें खास बात क्या है, एनडीएमसी कहते किसको हैं, बच्चे जानते नहीं हैं, जान लो बेटा। जैसे हमारा संसद का क्षेत्र है, मतलब संसद भवन है, राष्ट्रपति भवन है, तो इसके आसपास का जो एरिया होता है वो संवेदनशील, मतलब एक तरह से भाई देखिए भारत की मूल मूल चीजें हैं, तो उनके आसपास का जो एरिया होता है वो बड़ा ही संवेदनशील एरिया होता है। तो इन यहाँ जो विद्यालय होते हैं वो विद्यालय थोड़ा अन्य विद्यालयों से अलग हटकर एनडीएमसी के नाम से पुकारे जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए आप ये ध्यान रखें कि एनडीएमसी समझ गए, सात पद इसमें है, तो एक इस तरह से जो है पचहत्तर दस एक सौ पचासी और एक सौ पचासी सात एक सौ बानवे, ठीक है। तो टोटल हमने ऊपर ही आपको लिखा था कि टोटल रिक्तियों की संख्या हो गई 192। अब अगर हम दूसरी बात करें बेटा कि योग्यता क्या है, Eligibility, क्योंकि अब भाई चलो हमने जान लिया कि हाँ वैकेंसी आ गई है, इतनी वैकेंसी है, तो सबसे पहला प्रश्न ये उठता है कि क्या हम इसे भर सकते हैं। तो देखो बेटे, इसकी योग्यता बहुत सिंपल है। योग्यता में बस आपको ये ध्यान रखना है क्या कि जो है ग्रेजुएशन में हिंदी होनी चाहिए, ग्रेजुएशन में हिंदी, या आप इसे कहिए कि हिंदी से ग्रेजुएट, ये कहिए हिंदी से ग्रेजुएट होना चाहिए, ठीक है। बल्कि आप ग्रेजुएशन में हिंदी न करके इसे कहें हिंदी विषय से ग्रेजुएट, ठीक, हिंदी मतलब बीए में आपकी हिंदी होनी चाहिए, हिंदी विषय से स्नातक या ग्रेजुएट, मतलब बीए में आपकी हिंदी होनी चाहिए। दूसरी योग्यता है बेटा बीएड पास, मतलब आपका बीएड कंप्लीट होना चाहिए। तीसरी योग्यता है सीटेट सेकंड पेपर ना, सीटेट सेकंड पेपर पास। तो जितने भी बच्चे ये योग्यता धारित करते हैं, मतलब जिनका बीए में हिंदी रहा है, अगर दो साल भी है तो भी आप ग्रेजुएट माने जाएंगे। मैं इस बात को साफ साफ आपसे बता देता हूं, क्योंकि इसके बाद भी बच्चे शांत नहीं होते, उनकी जिज्ञासा, उनकी क्वेरी लगातार होती है कि सर हमने तो बीए दो साल में ही हिंदी पढ़ा है, तो क्या हम फॉर्म भर सकते हैं? तो बिल्कुल भर सकते हैं बेटा, क्योंकि आप दो साल में जो सब्जेक्ट पढ़ते हैं उसी से आपको ग्रेजुएट उससे माना जाता है, ठीक है। तो अगर आपने बीए में दो वर्ष भी हिंदी पढ़ी है, आप बीएड हैं, सीटेट सेकंड पेपर पास हैं, तो आप नो डाउट जो है यहां फॉर्म भर सकते हैं। अच्छा, इसमें एक बात और भी ध्यान रखना बेटा आप, क्या कि देखो, अब तमाम बच्चे पूछते हैं कि सर सीटेट में हमारा इतना नंबर है, इतना नंबर है, उतना नंबर है, हम क्या भर सकते हैं। तो देखो, अदर स्टेट वाले अगर आप हैं, मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर आप अदर स्टेट के हैं और आप जनरल में अप्लाई करते हैं तो वहां आपके जो सीटेट के नंबर होंगे वो 90 प्लस होने चाहिए। अगर आप वहां के हैं, दिल्ली के रहने वाले हैं, तो फिर आपका जनरल के लिए 90, एससी ओबीसी एससी के लिए जो है एसटी के लिए 82 नंबर होना चाहिए। तो समझिए आप सीटेट पास है। भाई आप अदर स्टेट के हैं, अगर आप दिल्ली में अप्लाई कर रहे हैं तो फिर वहां आप जनरल में अप्लाई करेंगे, और जब जनरल में अप्लाई करेंगे तो वहां आपको जनरल में पास होना पड़ेगा, 90 नंबर लाना पड़ेगा। बिल्कुल क्लियर। अब योग्यता से रिलेटेड आपके मन में कोई दिक्कत नहीं रह गई। दूसरी चीज ये है बेटे कि अब एक प्रश्न उठता है कि भाई कुछ बच्चे हैं कि सर हमारी आयु तो इतनी हो गई है ना, तो क्या हम फॉर्म भर सकते हैं, तो आयु क्या होनी चाहिए। तो देखो बेटे, अगर आप एज की बात करेंगे तो सामान्य पुरुष, सामान्य पुरुष मतलब जनरल में जो मेल हैं, पुरुष हैं, उनके लिए आयु है 32 साल। कितनी? 32 ईयर। मतलब अगर आप 32 वर्ष या उससे कम हैं तो आप फॉर्म भर सकते हैं, अगर आप उससे ज्यादा हैं तो आप फॉर्म नहीं भर सकते। अगर हम सामान्य महिला की महिला में यहां जनरल उसका दिया ही नहीं है, साफ साफ उन्होंने केवल महिला दिया है, तो जितनी भी महिला हैं सबके लिए एक ही क्राइटेरिया है कि उम्र है 40 वर्ष, मतलब आप 40 वर्ष या उससे कम हैं तो आप फॉर्म भर सकती हैं। ठीक है। अब प्रश्न उठता है कि भाई ओबीसी के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए कितने वर्ष की छूट है। तो देखिए ध्यान रखिएगा बेटे, जो ओबीसी के कैंडिडेट हैं उन्हें 3 वर्ष की छूट है। क्या है बेटा? 3 वर्ष की छूट है। कहने का मतलब है अगर वो 35 या 35 से कम है तो पेपर दे सकते हैं। इसके अलावा एससी, एसटी, एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी, फिजिकल हैंडीकैप्ड, पीडब्ल्यूडी का मतलब सड़क वाला मत समझ लेना बेटा, पीडब्ल्यूडी माने फिजिकल हैंडीकैप्ड, ये जो लोग हैं इनकी उम्र में 5 वर्ष की छूट है। कहने का मतलब कि अगर ये जो है 32 और 5 37 वर्ष के हैं तो भी ये फॉर्म भर सकते हैं। 37 वर्ष या 37 वर्ष से कम है तो भी ये फॉर्म भर सकते हैं। अब नंबर 3 पर हम आते हैं बेटा, परीक्षा का पैटर्न क्या होगा।
ठीक है बेटा, अब हम नंबर तीन पर आते हैं, परीक्षा पैटर्न क्या होगा। तो देखो बेटा, आपकी जो परीक्षा होगी वो दो पेपर में होगी ना। आपकी जो परीक्षा होगी वो दो पेपर में होगी। एक होगा प्रश्न पत्र प्रथम या एक, और होगा प्रश्न पत्र द्वितीय, प्रश्न पत्र द्वितीय, और ये होगा प्रश्न पत्र प्रथम या फर्स्ट पेपर। देखो बेटे, ये जो आपका प्रश्न पत्र होगा ये टोटल सौ नंबर का होगा। कितने नंबर का होगा बेटा? ये होगा टोटल सौ नंबर का, ठीक है। और ये जो प्रश्न पत्र होगा आपका ये भी होगा सौ। अब मामला ये है कि इसमें जो होगा आपका बेटा, देखो एक तो आपकी रीजनिंग होगी, ठीक है, एक आपकी जो है इसमें अगर आप देंगे तो एक आपकी रीजनिंग होगी, रीजनिंग होगी बीस नंबर। दूसरा सामान्य जागरूकता, जिसे आप जनरल अवेयरनेस कहते हैं, जीके या जीएस जो भी कहते हैं, ठीक है बेटा, तो सामान्य जागरूकता इसके भी बीस प्रश्न होंगे। नंबर तीन गणित, गणित के भी इसमें बीस प्रश्न होंगे। नंबर चार हिंदी, हिंदी के भी इसमें बीस प्रश्न होंगे बेटा। और नंबर पांच जो है अंग्रेजी, अंग्रेजी के भी बीस प्रश्न होंगे। तो इस तरह से कुल मिलाकर प्रश्नों की संख्या सौ हो गई। अब यहां एक बात और ध्यान रखना, ये इनका रीजनिंग, सामान्य जागरूकता, ठीक है, गणित है, अंग्रेजी और तब हिंदी। रुक जाइए, मैं इसे जरा सा सही कर लूं, उसका मैं रीजन आपको बताता हूं। इससे एक बहुत बड़ी चीज मैं आपको बताऊंगा जो सामान्यतः बच्चे नहीं जानते। अंग्रेजी, अंग्रेजी और गणित, सॉरी हिंदी, अंग्रेजी और हिंदी, ठीक है बेटा। तो ये हो गया आपका बीस, कुल सौ नंबर। अब मेरी बात सुनना ध्यान से, इसमें प्रॉब्लम एक है छोटी सी, और वो प्रॉब्लम ये है कि सबसे पहले ये इनका क्रम भी यही रहेगा परीक्षा में, और सबसे पहले आपका ये पोर्शन खुलेगा। जब आप इस पोर्शन को करके लॉक करेंगे तभी ये पोर्शन खुलेगा, और जब इसे लॉक करेंगे तब ये खुलेगा, और जब इसे लॉक करेंगे तब ये खुलेगा, और जब इसे लॉक करेंगे तब ये खुलेगा। तो कहने का मतलब यह है बेटा कि ऐसा नहीं है कि आपकी मर्जी हो आप पहले हिंदी ही उठा लो, नहीं, वो अपने क्रम से आता रहेगा। बीस क्वेश्चन आपको करके लॉक, जब उसे लॉक करेंगे तभी अगला पोर्शन खुलेगा। दूसरी चीज, नकारात्मक गलत उत्तर के लिए अंक काटे जाएंगे, ये भी समझ लेना, ठीक है। गलत उत्तर के लिए अंक गलत उत्तर के लिए अंक काटे जाएंगे। ये भी आप ध्यान से समझ लेना बेटा, क्यों मतलब निगेटिव मार्किंग है एक बटे चार, चार गलत होने पर एक सही का नंबर कट जाएगा। अब यहां जो सौ नंबर का प्रश्न पत्र होगा आपका, ये विषय का न, ये द्वितीय प्रश्न पत्र जो है ये विषय का है और इसमें हमारा तीन भाग होगा बेटा। एक तो हमारा सबसे पहले जो होगा वो होगी हिंदी पेडोगॉजी, पहला पोर्शन होगा हिंदी पेडोगॉजी का, दूसरा होगा व्याकरण का और तीसरा जो पोर्शन होगा बेटा वो साहित्य का होगा। ठीक है, तो अब ये हो गया सौ और ये हो गया प्लस सौ, तो कुल दो सौ प्रश्न होंगे और दो सौ अंक होंगे। अब एक बात है, जैसे हमने कहा तुरंत बच्चे कहेंगे कि गुरुजी हमें ये दो सौ प्रश्न कितने देर में करने होंगे, तो ध्यान रखना बेटा समय रहेगा एक सौ बीस मिनट। कहने का मतलब है कि आपको एक सौ बीस मिनट में दो सौ प्रश्न करने, दो सौ घंटे में, और सॉरी दो, दो घंटे में दो सौ क्वेश्चन करना है। ठीक है, अच्छा ये इन्होंने जो लिख रखा है कि इसका जो लेवल होगा ये वाले का, इसका इन्होंने लिखा है कि इसका जो लेवल होगा वो आ, जो है मैट्रिक लेवल होगा। मैट्रिक का मतलब क्या है बेटा? मैट्रिक स्तर मतलब दसवीं का। और इसका जो इन्होंने दे रखा है वो इन्होंने दे रखा है स्नातक स्तर, मतलब ग्रेजुएशन का। ठीक है, बाकी कंपटीशन है, आपको पता ही है बेटा कि ये कहने को रहते हैं, बाकी अच्छे क्वेश्चन आते हैं और बहुत अच्छा क्वेश्चन आता भी है। अब एक बात और उठ रही है, बात वो ये उठ रही है कि भाई आ, जो है ये तो ठीक है, चलो यहां तक भी हो गया। अब हमारे मन में एक बात आपके आएगी कि गुरुजी हमें syllabus बता दीजिए, पाठ्यक्रम, पाठ्यक्रम क्या होगा। तो देखो बेटा मैं आपको बता दूं, पाठ्यक्रम जो इसका है वो इन्होंने कोई निर्धारित इस पेपर के लिए, जो सेकंड पेपर की मैं यहां बात कर रहा हूं, पाठ्यक्रम विषय का, जो विषय वाला हमारा पेपर है उसके पाठ्यक्रम की, तो इन्होंने निर्धारित नहीं है। ठीक है, निर्धारित नहीं है, लेकिन हमने जो विगत वर्षों के प्रश्न पत्र देखे, उनसे जो अध्ययन किया, उसके आधार पर साहित्य के प्रश्न, व्याकरण के प्रश्न और जो है हिंदी शिक्षण के प्रश्न यहां आएंगे, पेडोगॉजी के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। और उसको बकायदे जिस लेवल पे जिस स्तर पे आता है वो हम आपको कराएंगे, उस स्तर पर कराएंगे। आपको बताया जाएगा कि भाई देखो इस इस टॉपिक से क्वेश्चन आए हैं और वो वो टॉपिक हम आपको पढ़ाएंगे, ठीक है। वो हमारा काम है बेटे, ये वाला काम आप हम पर छोड़ दें, आप केवल ईमानदारी से मेहनत करें। अब एक मामला और आता है, मामला आता है कि विगत वर्ष की कट ऑफ क्या रही, विगत वर्ष की, आ, एक मिनट, विगत वर्ष की कट ऑफ, ठीक है, विगत वर्ष की कट ऑफ क्या रही। तो विगत वर्ष के अगर हम ओ डबल एफ होगा कि ओ एफ होगा, ओ डबल एफ होगा ना, ठीक है। तो चलो देख लेना आप लोग, भाई अंग्रेजी हमें आता नहीं, आती नहीं है, तो आप देख लेना। तो विगत वर्ष की, तो ध्यान रखिएगा बेटा कि इसके पहले जो परीक्षा हुई थी वो 2021 में हुई थी और इसकी जो कट ऑफ थी बेटे वो थी पुरुष वर्ग जो है उसकी कट ऑफ थी 93 200 में से, और जो हमारी महिला वर्ग है, महिला वर्ग की जो कट ऑफ थी बेटे वो कट ऑफ थी जो है एक सौ दो, एक सौ दो। अब यहां देखिए एक चीज और भी थी, पिछली वर्ष पिछले साल इन्होंने क्या कहा था, इन्होंने कहा था 40% अंक लाना अनिवार्य है। इन्होंने कहा था 40% अंक लाना अनिवार्य है। कहने का मतलब यह है बेटा कि अगर आप 40% से कम नंबर लाते हैं तो आपका चयन नहीं बनेगा। लेकिन इस बार के विज्ञापन में इस चीज को इन्होंने कहीं भी जिक्र नहीं किया है कि 40% मार्क्स लाना ही लाना है, ठीक है। तो हो सकता है, बट आप ये मान के चलो भाई, देखो वैसे भी नॉर्मली 40% से कम अगर कोई लाता उसका चयन ही नहीं बनेगा यहाँ। बट ये है कि भाई बहुत कठिन पेपर आ गया, उस कंडीशन में भी 40% आपको लाना ही लाना पड़ेगा। पर इस बार इन्होंने इसका खुलकर जिक्र नहीं किया है, जो है माइनस मार्किंग है, एक बटे चार नंबर कटेंगे। पाठ्यक्रम की बात मैंने कर दी। तो देखो बेटे, हम आपसे जिन चीजों को लेकर के आए थे कि syllabus क्या होगा, Exam Pattern क्या होगा, हाँ अब एक बात और बच रही है हमारी, क्या, और जो कि बहुत जरूरी है, वो है रणनीति क्या होगी हमारी ना, रणनीति क्या होगी आपको पढ़ाने की, क्यों आप जो है टेक्स्ट बुक जो है, क्यों आप टेक्स्ट बुक सुपर कोचिंग में एडमिशन लें।
तो देखो बेटे, सबसे बड़ी बात है कि रणनीति हमारी जो है वो एक तो है कि लंबा अनुभव। बेटा हम लगभग 10 से 12 साल से जो है इसी काम को कर रहे हैं, तो कई बैच निकाले हैं, तो इसका एक बढ़िया अनुभव भी है हमें। दूसरी चीज ये है कि पाठ्यक्रम के अनुरूप चर्चा, पाठ्यक्रम के अनुरूप पढ़ाई, हम जो आपको पढ़ाई कराएंगे वो बिल्कुल आपके syllabus के अनुरूप, आपके पाठ्यक्रम के अनुरूप कराएंगे। वो syllabus हम वहां से निर्धारित कर चुके हैं। तीसरी चीज है कि आपको जो है प्रैक्टिस, मॉडल पेपर, इसके साथ ही साथ टेस्ट, बहुत सारी चीजें यहां प्रोवाइड कराई जाएंगी। प्लस आपको नोट्स भी मिलेगा पीडीएफ के फॉर्मेट में, आप वहां से लेकर के बड़े आराम से लिख लीजिएगा, ठीक है, नोट्स। दूसरी एक सबसे खास बात और भी मिलेगी बेटा आपको, लाइव क्लास, लाइव क्लास मिलेगी। आप डायरेक्ट हमसे जुड़ करके जहां किताब पूछना चाहें, जो चीज भी पूछना चाहें, वो सारी चीजें आप पूछ सकते हैं हमसे, ठीक है। तो ये हमारी रणनीति होगी आपको सफल कराने की। बस हम केवल इतना कहेंगे, आप ईमानदारी से मेहनत करके आइए, हम आपको सफल कराएंगे, ये हम आपको विश्वास दिलाते हैं, ठीक है बेटा। तो आप, आप लोग जल्द से जल्द अपना एडमिशन लीजिए, अपनी एक सीट सुनिश्चित कराइए, और आप कोड के रूप में V I J A Y Vijay code use कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारे सभी साथी और जो लोग, जिन लोगों ने हमें टेलीग्राम पर Hindi by Vijay Vikram sir पर हमें फॉलो नहीं किया है, आप हमें हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ आपको पीडीएफ, तमाम नोट्स वगैरह मिलते रहते हैं। तो ठीक है बेटा, मिलते हैं हम लोग बहुत जल्द कक्षा में, और आप लोग फटाफट अपना एडमिशन लीजिए और जुड़िए टेस्टबुक SuperCoaching के साथ और कराइए फिक्स अपनी एक सीट। धन्यवाद।